हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका HI-TECH computertutorial के इस वीडियो में। इस वीडियो में आपको बताऊंगा visiting card kaise banaye हैं ms word के अंदर। अधिकतर visiting card photo editing software में बनाए जाते हैं और काफ़ी लोग समझते हैं कि अगर ms word हम जानते हैं तो उसमें बना सकते हैं या नहीं बना सकते। तो आप इसमें इजीली बना सकते हैं और वैसा ही बना सकते हैं जैसा अदर फोटो एडिटिंग सॉफ्टवेयर में बनाया जाता है, जैसे कोरल ड्रॉ वगैरह में। तो इसके लिए सिंपली मैंने आपको एक सिम सैंपल स्क्रीन पे दिखा रखा है visiting card का, तो सेम यही visiting card मैं आपको एक फ़ाइल में बना के बताऊंगा। तो इसके लिए सबसे पहले मैं क्या करूंगा, एक नया फाइल लूँगा, ms word का नया डॉक्यूमेंट, ठीक है। और नया डॉक्यूमेंट लेने के बाद में सबसे पहले मैं लेआउट में जाऊंगा और लेआउट में मैं मार्जिन ग्रुप ऑफ टूल के अंदर कस्टम मार्जिन, ठीक है, मार्जिन ग्रुप ऑफ टूल के अंदर कस्टम मार्जिन, ठीक है। हो सकता है इसके लोअर वर्जन में आपको पेज लेआउट में ये मिले, ठीक है। तो यहाँ पे लेआउट टैब में कस्टम मार्जिन में गया, जैसे मैं इसको क्लिक करूंगा तो page setup dialog box open हो जाएगा। यहाँ पे दो टैब मिलेंगे आपको, मार्जिन और पेपर टैब, ठीक है, मार्जिन और पेपर टैब। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस पेपर की साइज़ को कस्टम करना है। तो कस्टम साइज़ लिया आपने और फिर यहाँ पे मैंने देखो टेन सेंटीमीटर विड्थ ले लिया इसका और फाइव सेंटीमीटर इसका हाइट ले लिया। वैसे साढ़े तीन इंच और सात इंच होता है, लेकिन मैं बड़ा ले रहा हूँ ताकि आपको स्क्रीन पे अच्छा विजिबल हो। फिर मैंने मार्जिन टेब के अंदर चारों जो मार्जिन है उनको जीरो कर दिया। सबसे पहले ये वाला, फिर बॉटम जीरो, उसके बाद में मैंने लेफ्ट वाला मार्जिन जीरो कर दिया, बॉटम मार्जिन जीरो कर दिया। ओरिएंटेशन आपको लैंडस्केप ही रखना है और फिर ओके प्रेस करना है। जैसे ही आप ओके प्रेस करेंगे, देखो ये पेज का साइज़ बिल्कुल एकदम वैसा ही होगा जैसा आपने वहाँ पे डिफाइन किया था। ऐसे दिख रहा है जैसे visiting card का साइज़ हो। और यहाँ पे दूसरा आपका काम क्या है, यहाँ पे डिज़ाइन टेप में जाके उसके कलर को चेंज करना, पेज कलर को। जैसे मैंने यहाँ पे लाइट डार्क ले लिया, नहीं लाइट ब्लू ले लिया, ठीक है, ये ब्लू कलर ले लिया, या आप ऐसा भी ले सकते हो, थोड़ा डार्क ले लेते हैं अपन। ठीक, लेने के बाद में आपको क्या करना, नेक्स्ट काम आपका क्या होगा, जैसे आप यहाँ देख सकते हैं इस साइज़ में, इसमें यहाँ पे दो, इस साइड में दो अपन ने शेप डाल रखी है, एक नीचे जो रेड कलर का पट्टी है वो भी शेप है। तो ये तीनों शेप अपन डालेंगे। तो शेप डालने के लिए इंसर्ट पे जाऊंगा और यहाँ पे इंसर्ट पे जाने के बाद में, इंसर्ट पे जाने के बाद में इन शेप में गया और यहाँ पे सर्कल शेप मैंने ले लिया, ओवल वाला शेप, ठीक है। इसको क्लिक किया, क्लिक करने के बाद में मैंने इसको साइज़ यहाँ पे ड्रॉ करके, आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है। ड्रॉ करने के बाद में थोड़ा सा मैं इसको हल्का सा टेढ़ा कर देता हूँ रोटेट करके, और रोटेट करने के बाद में इसको मैं यहाँ पे ठीक फिक्स कर देता हूँ। साइज़ इसका थोड़ा बढ़ा देते हैं ताकि अपन को एक डिज़ाइन के रूप में दिखे। ये पहला डिज़ाइन, ठीक है, थोड़ा सा और साइज़ बढ़ा देते हैं। बढ़ाने के बाद में ये ऐसे कर दिया मैंने, इसका कलर चेंज कर रहा हूँ, कलर शेप फिल में गया और शेप फिल में मैंने जाके इसको कोई भी एक कलर लिया, जैसे मैंने यहाँ पे ग्रीन कलर ले लिया। ठीक ऐसे ही मैंने इसको कॉपी किया, कॉपी करने के बाद में पेस्ट किया और यहाँ पे ये दूसरा जो शेप है इसका भी थोड़ा सा साइज़ मैं बड़ा कर लेता हूँ ताकि ये बॉर्डर एकदम टच होते हुए दिखाई दे। और इस तरह से ये आधा शेप बाहर रहेगा, जो बाहर है वो विजिबल नहीं हो, विजिबल नहीं होगा और जो अंदर की साइड में पेज एरिया में वो विजिबल होगा। ठीक है, तो ऐसे करके आप ये दोनों शेप बना सकते हो। दोनों शेप बनाने के बाद में इस दूसरी वाली शेप का मैंने कलर चेंज कर दिया, ये वाला। ठीक है, और ये करने के बाद में अगर आप इसको थोड़ा सा हल्का सा रोटेट करोगे तो और भी अच्छा दिखेगा। जैसे मैंने यहाँ पे हल्का सा रोटेट कर दिया है ताकि ये डिज़ाइन ऐसे अच्छी दिखाई दे। ठीक है, इस तरह से करने के बाद में आपको यहाँ पे नो आउटलाइन दिखा देना है, दोनों, दोनों में नो आउटलाइन, ताकि ये बॉर्डर नहीं दिखे तो थोड़ा अच्छा दिखेगा ये। यहाँ पे भी नो आउटलाइन। तो ये एक साइड का पोर्शन तैयार हो गया। फिर मैं दूसरी साइड, नीचे की साइड में रेड कलर का पट्टी है तो वो पट्टी डालने के लिए मैं इंसर्ट पे गया। इंसर्ट में ठीक मैंने शेप में रेक्टेंगुलर शेप लिया और यहाँ पे सबसे बॉटम पे मैंने ये रेक्टेंगुलर शेप डाला। ठीक है, ये शेप डालने के बाद में थोड़ा सा बाहर लेके जाना आपको पेज से। ठीक है, और इसका थोड़ा हाइट ऊपर रख दें और इसका कलर मैंने शेप फिल में जाके रेड कर दिया। ठीक है, और इसको नो आउटलाइन कर दें आप। उसके बाद में इसको राइट क्लिक करके सैंड बैक या बैकग्राउंड बैकवर्ड कर दें, ताकि सैंड बैक ही कर दें ताकि सबसे लास्ट में चला जाए ये। ठीक है, दोनों शेप के पीछे चला जाए, ये दोनों जो सर्कल शेप है इनके पीछे चला जाए। अब यहाँ पे ये तीसरा पोर्शन तैयार हो गया। अब चौ-, चौथा पोर्शन देखिए आप, चौथा पोर्शन में क्या है, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ये लोगो, एक ये लोगो और यहाँ पे ऊपर नाम डाला हुआ है HI-TECH computertutorial। तो इसको डालने के लिए सबसे पहले जो ये नाम है, पूरा नाम डालने के लिए आप क्या कर सकते हैं, एक टेक्स्ट बॉक्स ले सकते हैं। टेक्स्ट बॉक्स कैसे लेंगे, देखो टेक्स्ट बॉक्स लेने के लिए मैं इंसर्ट पे गया, इंसर्ट पे जाने के बाद में मैंने ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स और यहाँ पे ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स किया मैंने। ठीक है, जैसे ही ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स करूँगा तो आप देख सकते हैं ये सारा एक वाइट कलर में विजिबल हो रहा है। तो आप क्या करें, इसको, इसकी शेप फिल को नो फिल कर दें ताकि ये एग्जैक्टली इसका बैकग्राउंड कलर ही काम आ जाएगा जो अपन ने पेज बैकग्राउंड में लिया है। यहाँ पे आप सबसे ऊपर नाम लिख सकते हैं इंस्टीट्यूट का, जैसे HI-TECH computertutorial। ठीक है, और फिर बाद में मैंने यहाँ पे एक लिख दिया ए डिजिटल डिजिटल एजुकेशन प्लेटफॉर्म, ठीक है। और फिर ठीक नीचे मैंने एड्रेस में डाल दिया यहाँ पे रेलवे स्टेशन मार्केट नागौर, ठीक है। एड्रेस पूरा नहीं लिख रहा हूँ मैं। अब मुझे ठीक ऊपर वाली लाइन को थोड़ा अच्छा हाईलाइट करना है तो उसको सिलेक्ट करूँगा। सिलेक्ट करने के बाद में इसका फ़ॉन्ट साइज़, फ़ॉन्ट लैंग्वेज अलग ले लूँगा, थोड़ा साइज़ बढ़ा दूँगा और प्लस इसका कलर थोड़ा अलग से दिखाने के लिए कलर भी चेंज कर दूँगा। और ठीक वैसे देखो इस डिजिटल प्लेटफॉर्म के बीच में गैप है तो इस गैप को क्लियर करने के लिए दोनों लाइन को सिलेक्ट करें और रिमूव स्पेस, ठीक है, ये स्पेस रिमूव हो गया। और यहाँ पे इसको नीचे क्लिक कर दें और ठीक इसको आप सेंटर में लेने के लिए आप सेंटर अलाइन कर लें, ठीक है, सेंटर अलाइन। और यहाँ पे इस एड्रेस वाली चीज़ को आप थोड़ा सा छोटा दिखाना चाहें तो इसको साइज़ का छोटा कर दें। और फिर आप नेक्स्ट जो सबसे नीचे रेड कलर का पट्टी है उसमें आपको कोर्सेज़ के नाम देने हैं, तो यहाँ पे कोर्सेज़ और यहाँ पे लिख दिया आपने जैसे C C A D C A Tally और लास्ट में लिख दिया वेब डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट, ठीक है। अगर उधर जा रहा है तो आप इसको थोड़ा छोटा कर लें साइज़ में ताकि ये एग्जैक्टली पूरा दिखाई दे, और इसको अलाइन आप लेफ़्ट साइड में कर लें, वापस थोड़ा सा बड़ा कर लें इसको, ठीक है। और ये डेवलपमेंट का स्पेलिंग गलत है तो डेवलपमेंट का स्पेलिंग सही किया मैंने। और ये नीचे कोर्सेज के नाम हो गए, इनको बोल्ड कर दीजिए। अब नेक्स्ट जो स्टेप होगा अपना लोगो और प्लस एक आपको डालना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक तो ये इमेज है और एक ये लोगो है। तो लोगो तो मैं डायरेक्टली यहाँ से कॉपी करके कंट्रोल सी करूँगा और अब जैसे ही मैंने लोगो कॉपी किया तो उसको पेस्ट कैसे करना, बहुत ध्यान से करना आपको। आपको बाहर कहीं क्लिक करना, टेक्स्ट बॉक्स में कहीं पे भी क्लिक करना ही करना, बाहर क्लिक करके फिर उसको पेस्ट करना। जैसे ही आप पेस्ट करेंगे तो ये लोगो देखो फ्रीली मूव हो जाएगा, क्योंकि इसका अलाइनमेंट जो टेक्स्ट बॉक्स के अकॉर्डिंग नहीं चलेगा, फिर ये पूरे पेज के अकॉर्डिंग चलेगा। अब ठीक वैसे ही मुझे दूसरा इमेज डालना है, जो इमेज इस साइड में है, इसकी राइट साइड के अंदर visiting card में। तो आप क्या करोगे, इंसर्ट में जाओगे। इंसर्ट में जाने के बाद में ऑनलाइन पिक्चर ले रहा हूँ मैं, यहाँ पे लिख दिया मैंने कंप्यूटर यूज़र, ठीक है, क्लिप आर्ट टाइप का इमेज है वो। जैसे ही मैं क्लिक करूंगा यहाँ पे पहला ही इमेज वही दिखाई देगा। आप दूसरा भी ले सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। मैंने एक सिंपल सा इमेज लिया है, इसको मैंने इंसर्ट किया। जैसे ही इंसर्ट किया देखो ये इमेज आ जाएगी, यहाँ पे इमेज आ चुकी है। अब इसको सबसे पहले इसका पोजीशन क्या कर दीजिए आप, फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर दीजिए, इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट, ठीक है। जैसे इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट हो गया उसके बाद में इसको रिसाइज कर दीजिए, छोटा कर दीजिए। छोटा करने के बाद में इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके आपको इसको जहाँ प्लेस करना है वो कर दीजिए। अब देखो लास्ट काम क्या है, यहाँ पे आपको टेक्स्ट बॉक्स का बॉर्डर दिख रहा है, तो इस बॉर्डर को हटाने के लिए क्या करोगे आप, यहाँ पे जाके नो आउटलाइन, ठीक है, जैसे ही आप नो आउटलाइन करोगे तो ये एग्जैक्टली एक वैसा ही visiting card बनके तैयार हो गया है जो अपन ने यहाँ पहले मैंने आपको बताया था। तो इस तरह से आप एक visiting card बना सकते हैं ms word के अंदर। तो आशा करता हूँ आपने ये visiting card बनाना सीखा होगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.